जय श्री राम मित्रों, कैसे हैं आप सभी लोग? तो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं आज के मार्केट के बारे में। कल की एनालिसिस में अगर आप देखे होगे तो मैंने आपको दो स्टेटमेंट दिया हुआ था। पहला स्टेटमेंट क्या था कि आज ज़्यादा ट्रेड करने का मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी कल मार्केट ट्रेंडिंग था, तो आज एज it is हुआ। मैं छोटी से एक B T S T अट्ठारह सौ क्वांटिटी कैरी किया था, जो लोग Telegram पे मेरे होंगे उनको पता होगा। उसमें मैंने पचहत्तर हज़ार के आसपास का प्रॉफिट बुक किया एंड then एक छोटा सा स्केल पुट साइड में मारा था एंड then पूरे दिन के लिए switch off all the type of mobile computer, because देखिए होता क्या है, आप एक दिन अगर अच्छा खासा पैसा कमाए, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आपका होगा तो आप बताइएगा। सेकंड दिन कहीं ना कहीं अगर आप मार्केट के अंदर फिर वही चीज़ करने आएंगे तो वो मार्केट आपका पूरा सूद समेत वापस ले जाएगा। तो सेम वही फॉलो अप करते करते मैंने क्या किया, किल स्विच कर दिया था मुश्किल से मुश्किल ग्यारह बजे के आसपास। अब समझने वाली बात क्या है कि आज हम लोग क्या डिस्कशन करेंगे। पहले हम लोग ये डिस्कशन करेंगे, ये जो तबाही मची हुई है देश विदेश में, ये जो ग्लोबल रिसेशन है हमारे पड़ोसी कंट्रियों के आसपास, पड़ोसी तो नहीं कहना सही रहेगा, फिर भी हमारे दोस्तों के आसपास, वहां पर जो आग लगी हुई है उसका इफेक्ट इंडिया में क्या होगा। आग मतलब जो ये रिसेशन आया हुआ है इसको समझेंगे, साथ ही साथ में कल सेंसेक्स एक्सपायरी है उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो जो लोगों को ऐसी वीडियोस पसंद है जहां पर हम टर्मिनोलॉजीज के साथ साथ ग्लोबल इकोनॉमिक आउटकम्स को देखते हैं, वो लोग एक लाइक करेंगे, एक सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट करेंगे, सो that मुझे पता रहे कि हाँ मेरे व्यूअर्स को एक अच्छी लर्निंग कंटेंट से उत्सव मिलता है या वो उत्साहित होते हैं, ताकि मैं आगे भी चल के इस तरीके के कंटेंट बनाऊं। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं, जो सबसे हॉट टॉपिक बना हुआ है वो बना हुआ है ग्लोबल रिसेशन। अब ये रिसेशन का मतलब क्या है? रिसेशन का सिंपल सिंपल मतलब है मंदी का दौर। मेरी ये कोशिश रहती है बड़े से बड़े टर्म को मैं आपके सामने अच्छे से और पूरे इस तरीके से समझाऊं कि एक बेसिक आदमी को भी जिसको इकोनॉमिक्स में कोई इंटरेस्ट नहीं है वो भी समझे। मंदी का दौर आप कब कह सकते हैं? कोई भी कंट्री के अंदर मंदी का दौर का मतलब क्या है? यूथ को प्रॉपर नौकरी न मिले, एक्सपोर्ट इंपोर्ट अच्छा ना हो, प्रोडक्शन कट हो, सप्लाई चेन डिसरप्टेड हो, महंगाई बढ़ जाए, उसको हम कहेंगे मंदी का दौर। अब ये जो मंदी का दौर है ये आ गया है UK में और JAPAN में। अब समझने वाली बात यह है कि अभी आपने कल एक न्यूज सुनी होगी कि JAPAN अपने बत्तीस साल के हाई पर है, तो अचानक ये रिसेशन वाला टर्म कहां से आ गया? देखो भाई साहब, रिसेशन कोई परमानेंट टर्म नहीं होता है, पहले ये चीज समझने की कोशिश करिए। रिसेशन का मतलब ये होता है कि अगर आपकी कंट्री के अंदर दो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर अगर जीडीपी जीडीपी कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, या कह लो जीडीपी आपकी निगेटिव ग्रोथ में जा रही है, ग्रोथ ही क्या कहेंगे, डिक्लाइन हो रही है, तो वो टर्म को हम कहते हैं रिसेशन। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर हमारे UK JAPAN के अंदर आया हुआ रिसेशन है तो उसका इंडिया पर क्या प्रभाव पड़ेगा।
तो इंडिया के बारे में प्रभाव पड़ने के ऊपर अगर हम डिस्कशन करने जाएंगे तभी हमें समझ में आएगा कि हमें ट्रेडिंग Investing में क्या लॉन्ग टर्म का प्लान बना के रखना है। कहीं ऐसा तो नहीं कि भारत देश में भी रिसेशन आ जाए, है ना, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम यहां पर सोच रहे हैं भारत देश आगे बढ़ रहा है आगे बढ़ रहा है और एक झटके में भारत की जीडीपी रुक जाए, स्लो डाउन हो जाए। तो उसको समझने से पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि इनसे भारत देश अलग क्यों है और आपको प्राउड भी होगा, ये मैं आपको कह सकता हूं। तो सबसे पहले चलो देख लेते हैं एक डेटा। डेटा है 2022 का और यहां पर आप देखो भारत को पांचवा नंबर दिया गया इन टर्म्स ऑफ जीडीपी और in terms of GDP growth. Now report आज की जो है वो ये बताती है कि JAPAN तीसरे नंबर से हट गया है, जर्मनी ने इसको ओवरटेक कर लिया और आने वाले पांच साल के अंदर इंडिया आ जाएगा तीसरे नंबर पे, यानी अमेरिका चाइना के बाद तीसरा जो सबसे बड़ा देश होगा वो होगा India in terms of GDP growth. अब ये है ना खुशी वाली बात। तो आपके दिमाग में ये भी सवाल आ रहा होगा कि ऐसा क्या कर दिया इंडिया गवर्नमेंट ने या इंडियन कंट्रीज ने कि हम आ जाएंगे तीसरे नंबर पे और JAPAN और ये UK भाई साहब अंदर घुस गए इनकी जीडीपी। अब समझने वाली बात यह है कि सबसे पहले हम ये समझें कि ये जीडीपी का फॉर्मूला क्या है, ये कैलकुलेट कैसे होता है। अगर आप एक बार जीडीपी का फॉर्मूला कैलकुलेट करना समझ गए तो आपको मजा ही आ जाएगा। जीडीपी मतलब होता है C plus I plus G plus N X. अब इसको ध्यान से समझिएगा, बहुत आसान मैं भाषा में आपको बताऊंगा। किसी भी कंट्री की सबसे पहले कंजप्शन क्या है, कंज्यूम करने की ताकत क्या है, ज्यादा करके हम यहां पर अभी डिस्कस करेंगे कि मेन रीजन JAPAN और UK में जो रिसेशन आया है उसका रीजन क्या है। दूसरा, इन्वेस्टमेंट क्या चल रहा है उस कंट्री के अंदर। मैं यहां इन्वेस्टमेंट आपकी नहीं बात कर रहा हूं कि आपने दो रुपए का शेयर ले लिया उसको आप इन्वेस्टमेंट बोलेंगे, नहीं। तीसरी चीज है गवर्नमेंट स्पेंडिंग किस तरीके से है, गवर्नमेंट स्पेंडिंग क्या है, गवर्नमेंट के कैपेक्स कितने हैं, गवर्नमेंट ने कितना लेवरेज रख रखा है, गवर्नमेंट कितना खर्चा करने को तैयार है। और एनएक्स को हम डिनोट करते हैं नेट एक्सपोर्ट से, यानी आपने जितना एक्सपोर्ट किया वो नेट होना चाहिए। तो इसमें ऐसा नहीं है कि आप कुछ आयात करो निर्यात करो वही लिख दिया। नेट एक्सपोर्ट में आप वही चीज करोगे जो आपने प्रदान किया है, इंपोर्ट को घटा के। अब समझिए कि JAPAN के अंदर क्या हुआ। सबसे बड़ा जो रोल होता है जीडीपी को बढ़ाने में किसी भी कंट्री का, वो होता है प्राइवेट कंजप्शन, जो हम आप सारी कंपनीज मिलके करती है। तो JAPAN के अंदर क्या था, 50%, यानी मान के चलिए कि जो आधी जीडीपी थी, हाफ जीडीपी का जो कंट्रीब्यूशन था वो यहां से आता था। और इकोनॉमिक्स ये एनालाइज किए थे या ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस बार जो प्राइवेट कंजप्शन होगा वो एक परसेंट से बढ़ेगा, लेकिन हुआ इसका उल्टा। फोर्थ क्वार्टर में जो JAPAN की प्राइवेट कंजम्पशन है वो 0.2% से श्रिंक हो गई, बढ़ने की बात तो छोड़िए।
फोर्थ क्वार्टर में। और दूसरी चीज, इनका जो गवर्नमेंट स्पेंडिंग है वो अपने ऑल टाइम लो पर है। और अब मैं यहीं पर आपको समझा देता हूं कि इंडिया कहां पर स्टैंड आउट कर रहा है, और आपको खुशी मिलेगी, आप गर्वान्वित होंगे, और अगर आपको गर्व महसूस होगा तो आप जय हिंद एक बार कमेंट में जरूर लिखेंगे। हम इस समय प्राइवेट कंजम्पशन में सबसे आगे हैं, बेस्टम बेस्ट, ठीक। दूसरा, इसी बार की मैं आपको रिपोर्ट बोल रहा हूं, पीछे तो 33% का जो ग्रोथ था गवर्नमेंट के कैपेक्स में वो तो छोड़ दीजिए, इस बार फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने 11.11 लाख ऑफ करोड़ का गवर्नमेंट स्पेंडिंग कैपेक्स अनाउंस किया है कि हम इतना खर्चा करेंगे, 11.11 लाख करोड़। अब आप समझ लीजिए, जब गवर्नमेंट स्पेंड करती है तो वो कहाँ कहाँ करती है, प्राइवेट सेक्टर्स बढ़ते हैं, लोगों की तनख्वाह बढ़ती है, अनएम्प्लॉयमेंट कम होती है। तो जब आपके हाथ में होगी सैलरी तभी तो आप खाओगे रोटी। और अब इस पर्टिकुलर टर्म में दो चीजें, इंडिया की जीडीपी राइज हो रही है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अच्छी हो रही है। तो अभी अगर हम in terms of major economy या राइजिंग इकोनॉमीज की बात करें तो इंडिया स्टैंड अलोन एक ऐसी कंट्री है जो राइज पे राइज, राइज पे राइज कर रही है। तो आप बिल्कुल गर्व से बोल सकते हैं इंडिया अपने अमृत काल में चल रहा है, ठीक है। अब मुझे नहीं पता कि आप लोग इसको पॉलिटिकल एजेंडा बनाओगे या कैसे बनाओगे। अमृत काल का मतलब कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं, एजेंडा नहीं है कि मोदी सर ने दे दिया है तो मैं उसी को चिपका दिया। अमृत काल का सिंपल सा मेरा क्या सेंस है कि हाँ भाई सच में इंडिया ग्रो कर रही है। या आप इतना मान सकते हो कि रिसेशन हमारे दस हजार करोड़ दूर है अभी के लिए। लेकिन दोस्तों एक चीज हमेशा मैं कहता हूं, कॉशियस हमेशा रहना चाहिए, क्योंकि शाश्वत सत्य तो दुनिया में कुछ नहीं है। और जिस तरीके से JAPAN था, थर्ड मेजर इकोनॉमीज थी, इसका भी तो बुरे दिन आए। तो किसी भी कंट्री के साथ कुछ भी हो सकता है, कल को चाइना, अमेरिका खपा हो गए, वार हो गया, कुछ भी हो जाए, तो हर चीज के लिए तैयार रहिए। लेकिन जो अभी मुझे लग रहा है वो ये है कि stay in India, invested in India. अब ये तो वही बात भैया, रिसेशन कैसे होता है, क्या होता है, कल की एनालिसिस कर ले फटाफट। चलिए बहुत बढ़िया, कुछ और तो नहीं बचा है, बचा होगा तो आप पूछ लीजिएगा। तो मैंने मार्केट को खास देखा नहीं, लेकिन देख के ये लगता है कि मार्केट ने एक अच्छा खासा 310 पॉइंट और 70 पॉइंट का रिटर्न आपको दिया, मतलब इन टर्म्स ऑफ पॉइंट्स। अब कल के डिस्कशन करते हैं। मुझे नहीं लगता कल भी बहुत कुछ खास होने वाला है। कल मैं बैंक निफ्टी के अंदर एक बहुत अच्छा पैटर्न देख रहा हूं, वो पैटर्न ही मैं आपके साथ डिस्कशन करने आया हूं। अगर मान लीजिए हम बैंक निफ्टी का डे वाइज चार्ट देखते हैं, ठीक है, सिंपल आपको डे वाइज चार्ट पे ले जाता हूं मैं, तो मुझे एक छोटी सी चीज़ यहाँ पर नज़र आ रही है। वो छोटी सी चीज़ क्या है कि बैंक निफ्टी के अंदर अभी आप देखोगे तो छोटा सा डे वाइज टाइम फ्रेम में एक एक्यूमुलेशन हुआ एंड then एक ब्रेकआउट हुआ है like this. So bank Nifty के अंदर ये आप कंप्लीट मान सकते हो कि यहाँ पर एक बड़ा प्लेयर था जिसको सब कुछ दिख रहा था, वो पैसा एक्यूमुलेट कर रहा था, एक्यूमुलेट कर रहा था, एक्यूमुलेट कर रहा था। Now this is super important level और बैंक निफ्टी वहीं पे आके खड़ा हुआ है। तो एक्यूमुलेट करने के बाद आप देखोगे तो बैंक निफ्टी के पास फिर से एक उपाय है कि भैया मैं अपने हाई की तरफ चला जाऊं। अब मैं इसको चैनल बोल दूं, डब्बा बोल दूं, बॉक्स स्ट्रेटजी बोल दूं, डब्बा बोल दूं, ठीक है, या चैनल बोल दूं, तो कना, कान को चाहे जैसे आप पकड़िए दर्द आपको होगा। तो वही सेम चीज है, चाहे जो जो टर्म बोल ले। मेरे को क्या लगता है यहाँ से कि अगर बैंक निफ्टी कुछ नहीं करे, कल छियालीस दो सौ अट्ठारह के ऊपर टिकता है, टिकने का मतलब गैप अप हुआ, फ्लैट हुआ और इसी पे टिकते रहता है, तो फिर आप धीरे धीरे करके स्टे इन इंडिया वाला जो मैं बोला था लॉन्ग होने के समय आ गया है, सैंतालीस हजार और अड़तालीस हजार के टारगेट को आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं स्पेसिफिक टारगेट इसलिए नहीं देता हूं क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि आप कोई कॉल टिप समझ के इस पे काम करें। और दूसरी चीज अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो भैया अब अगर हमें लोअर में जाना है यानी पुट वाला खेलना है तो छोटे-छोटे पुट आपको मिलेंगे जब मार्केट प्रीवियस डे का 50% या तो लो तोड़ेगा। तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि अगर मार्केट के अंदर लोअर लेवल पे प्ले करना है तो शॉर्ट टाइम में ही आपको प्ले करना होगा एज ए स्कैल्पिंग, वरना अगर आप Investing पर्पज या लॉन्ग टर्म्स की प्लानिंग कर रहे हैं तो 46,218 का लेवल आपके लिए की लेवल होगा। अगर कल मार्केट गैप अप करके इसको होल्ड ऑन करता है तो सैंतालीस हजार, अड़तालीस हजार, अड़तालीस छह सौ छत्तीस के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। चलिए इंट्राडे लेवल की भी बात कर लेते हैं। बहुत सारे लोग नहीं तो खफा हो जाते हैं, कहते हैं इंट्राडे लेवल पे डिस्कशन नहीं होता है, तो उसके ऊपर भी डिस्कशन कर लेते हैं। और जो जै-, जैसा ये करेगा वैसा ही आपको पता है सेंसेक्स भी यहाँ पर प्लानिंग करेगा। तो अगर आप 15 मिनट के चार्ट पर देखोगे तो सिंपल सा है कि मार्केट क्या होता है, मार्केट खुलता है। आज कितना तारीख है भाई? 15 तारीख है ना, ठीक है। सेशन ब्रेक कहाँ है, ये रहा। तो अगर आप देखोगे तो मार्केट खुलता है, थोड़ा सा नीचे जाता है, एक जोन पर आता है and then buying buying buying. तो फिर से वही बात है, अगर मुझे इंट्राडे लेवल पे प्ले आउट करना होगा तो मेरे लिए आज का जो सपोर्ट था वही कल के लिए मार्क कर लूंगा मैं। So this is my This is my support as such as resistance, ठीक है। ऊपर की तो बात हम लोग कर ही लिए, छियालीस दो सौ अट्ठारह के लेवल इंपॉर्टेंट है, लेकिन इन केस मान लीजिए कल के दिन आपके साथ कुछ ऐसा होता है कि पैंतालीस छः सौ बारह के नीचे मार्केट निकल जाता है, पैंतालीस छः सौ बारह के नीचे निकल जाता है, तो इंस्टेंट आपको पैंतालीस छः सौ सॉरी पैंतालीस छः सौ बारह के नीचे निकलता है, तो मुझे लगता है कि 200-300 पॉइंट का और आपको एक छोटा सा फॉल यहाँ पर देखने में, छोटे-छोटे फॉल होंगे, बहुत बड़े फॉल आप एक्सपेक्ट मत करना क्योंकि फिर उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। पैंतालीस पाँच सौ का टारगेट और पैंतालीस चार सौ के टारगेट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो एज सच एज अभी मुझे यहाँ पर कुछ ऐसा लग नहीं रहा है कि मैं आपको बोलूँ जी सर कहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं। तो पैंतालीस चार सौ और पैंतालीस पाँच सौ का आप टारगेट देखने को मिल सकता है। और सेकेंडली अगर आप यहाँ पर एक चीज़ और नोटिस करेंगे, H D F C bank के अंदर मुझे लगता है कि अभी थोड़ी सी बाइंग आनी बाकी है, क्योंकि ये अपने मोस्ट ऑफ मोस्ट के मोस्ट सोल्ड लेवल पर आ गया है, या कह लो ओवर सोल्ड लेवल पर ये आ चुका है। तो यहाँ से भी थोड़ा सा H D F C bank भी banknifty को संभाल सकता है। भाई आप लोग अच्छा काम करो, ट्रेड अच्छा करो, और Telegram जरूर चेक करना। और जिन लोग को Investing और ट्रेडिंग स्टार्ट करनी है, they can check the description box, वहां से आप अपने अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। आपके अकाउंट ओपन करने से हम भी कुछ कमीशन कमाते हैं, उससे हमारा भी घर चलता है। जय श्री राम।